Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं कक्षा सातवीं के विषय गणित का हिंदी मीडियम का पेपर। यहाँ पर पूरा हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन देखेंगे। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो बटन है बेल का उसको भी आप ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा। तो यहाँ पर हम देखने वाले हैं अर्धवार्षिक मूल्यांकन प्रश्न पत्र दो हज़ार बाईस तेईस और विषय आपका कौन सा रहने वाला है, गणित हिंदी मीडियम से। ये आपका जो पेपर है वो हंड्रेड परसेंट असली है। यहाँ पर आपको देखना है तो पिछले वाले वीडियो देखकर आप यहाँ पर टैली कर सकते हैं। तो यहाँ पर सेट ए दिया गया, समय अवधि आपको तीन घंटे की दी जाएगी। तो यहाँ पर पहला है आपको विद्यार्थी का नाम भरना है, यहाँ पर पिताजी का नाम, स्कूल का नाम और ब्लॉक, ब्लॉक जिला भरना है यहाँ पर, और यहाँ पर अनुक्रमांक नंबर यानी रोल नंबर भर लेना है। आपके पेपर में आपको यहाँ पर बाईस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और पूर्णांक आपको यहाँ पर पचास नंबर का रहने वाला है। यदि आपके फ्रेंड हैं जो भी सर्कल में हैं तो सभी को आप शेयर कर दीजिएगा। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो यहाँ पर हम एक से लेकर दस तक के क्वेश्चनों का हल यहाँ पर देख चुके हैं। तो पिछली बार यदि वीडियो नहीं देखी तो वीडियो के लास्ट में आपको लास्ट में वीडियो मिल जाएगी, तो उस पर क्लिक करेंगे तो वो वाला वीडियो प्ले हो जाएगा। तो आप एक से लेकर दस तक के वीडियो के आंसर देख सकते हैं। इस वाले वीडियो में हम इससे आगे वाले क्वेश्चन देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं यहाँ पर। तो क्वेश्चन नंबर हमारा ये रहा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो इसको करेंगे हम यहाँ पर हल करना। तो हम देखने वाले हैं ग्यारह से लेकर बीस तक का हल। तो क्या लिखा, नीचे दिए गए प्रश्नों को हल कीजिए। तो पहला प्रश्न हमारा दिया गया, यहाँ पर अच्छे से पढ़ लेते हैं इसको। एक पेटी में तीन सौ पच्चीस किताबें आती हैं, तो ऐसी बावन पेटियों में कुल कितनी किताबें आएंगी। तो आप जानते हैं जैसे एक पेन यदि आपके यहाँ पर तीन सौ पच्चीस की आती है तो दो पेन आपके कितने की आएंगे, तो आपको कुछ नहीं करना होता, ये तीन सौ पच्चीस में केवल दो का गुणा करना होता है। तीन का पूछेंगे तो तीन का गुणा करना होता है। तो इसी प्रकार हमसे पूछा है कि एक पेटी में आपकी यहाँ आती है तीन सौ पच्चीस, तो बावन पेटियों में कितनी आएंगे, तो बस टोटल गुणा कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर ये लिखा है, तो यहाँ पर करेंगे बावन पेटियों में, तो यहाँ पर बावन पेटियों में कितनी आएंगी आपकी, तो यहाँ पर गुणा कर देंगे तीन सौ पच्चीस गुणित बावन। तो इसका आप गुणा करेंगे तो आपका यहाँ पर आंसर आ जाएगा सोलह, यहाँ पर सोलह हज़ार नौ सौ किताबें। तो आप अच्छे से गुणा कर लीजिएगा यहाँ पर, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा इसका अच्छे से कंप्लीट करके। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर तो आप कर ही लेंगे, गुणा तो कर ही सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन अगला लिखा है हमारा बारहवां, तो इसको देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा है अभाज्य गुणनखंड द्वारा बारह और अठारह के लघुत्तम समावर्तक ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर मैं करके दिखाता हूँ आपको किस प्रकार से करना है। तो यहाँ पर लिखेंगे बारह और कॉमा अठारह, इसका एलसीएम करना है तो इस प्रकार से निकालेंगे। पहले ये दोनों दो से कट जाएंगे, दो छक्के बारह, और यहाँ पर काटेंगे, देखिए ऊपर से काटते हैं यहाँ पर, तो यहाँ से काटते हैं ऊपर से, तो यहाँ पर बारह और अठारह, दो से कट जाएगा, दो छक्के बारह और दो छक्के बारह, दो नम अठारह। फिर दो से काटेंगे आप तो दो तीन छः और यहाँ पर नौ नहीं कटेगा। फिर तीन से काटेंगे, तीन एकम तीन, तीन का नौ, फिर तीन से काट देंगे तो एक और यहाँ पर तीन एकम तीन हो जाएगा। तो यहाँ पर देख लेंगे आपको, तो यहाँ पर जितने भी आपके यहाँ पर ये कटा हुआ है उसी से आपको यहाँ पर गुणा करके आंसर निकाल लेना है। तो यहाँ पर लिखा है देखिए दो, तो दो दो, फिर दो, यहाँ पर तीन, फिर यहाँ पर तीन। तो ये इसका गुणा कर लेंगे, आपका जितना भी आएगा तो गुणा हो जाएगा। तो इसका गुणा करेंगे दो दूनी चार, चार ती बारह और बारह ती छत्तीस, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा छत्तीस। तो यहाँ पर ये आपको आंसर दिख रहा होगा, तो अच्छे से इसको नोट डाउन कर लीजिए, ये सीख लीजिए अच्छे से किस प्रकार से करते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, देखिए यहाँ पर एक वृत्त खींचिए और निम्नलिखित भागों को अंकित कीजिए। तो यहाँ पर एक भाग, यहाँ पर देखिए क्या बनाना है, केंद्र बनाना है, वृत्त की एक त्रिज्या बनानी है, वृत्त के अभ्यंतर में एक बिंदु बनाना है। तो देखिए यहाँ पर बनाते हैं। तो पहले हम यहाँ पर एक वृत्त बना लेते हैं। ये बीच में जो बिंदी होती है उसे हम केंद्र कहते हैं। इसको बीच में जो यहाँ पर बिंदु है उसे क्या कहते हैं, केंद्र कहते हैं। तो यहाँ पर केंद्र है ये, आप लिख लीजिएगा, यहाँ पर लिख देते हैं हम केंद्र। तो यहाँ पर केंद्र हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर पॉइंट डाल दीजिएगा। यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये बना है तो यहाँ पर इसका लिख देंगे, केंद्र को लिख देते हैं ए। और यहाँ से लेकर ये सर्कल तक की जो बाहर की तक की दूरी है, यहाँ तक की दूरी है, यहाँ तक की परिधि तक की, इसे हम बोलते हैं त्रिज्या। तो इसका नाम रख देते हैं ए बी। इसके बाद आपसे पूछा कोई अंदर एक बिंदु बनाओ तो कहीं भी बिंदु बना दीजिए, उसका नाम रख दिया है सी। तो ये हमारे यहाँ पर चित्र बन के तैयार हो जाएगा। तो आपको लिख देना पहले अपन ने क्या बनाया है, केंद्र क्या है आपका ए, और यहाँ पर ये आपकी त्रिज्या क्या है आपकी यहाँ से यहाँ तक की लंबाई तो ए बी, और यहाँ पर अभ्यंतर बिंदु क्या है आपका सी। तो यहाँ पर इस प्रकार से आपको चित्र बना के ये कंप्लीट कर लेना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे। तो अगला क्वेश्चन हमारा लिखा है यहाँ पर चौदह रेखा, यहाँ पर लिखा है संख्या रेखा का प्रयोग करते हुए पाँच और तीन का योगफल ज्ञात कीजिए। तो संख्या रेखा का प्रयोग करना है, यहाँ पर देखिए पहले ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पर प्लस का तीन है और माइनस का, यहाँ प्लस का पाँच है और माइनस के तीन है। तो आपको पता है अलग अलग चिन्ह है तो ये घट जाएंगे। तो यहाँ पर ये प्लस और यहाँ पर प्लस माइनस ये माइनस हो जाएगा। तो पाँच में से तीन जाएंगे तो कितने बचेंगे दो। बड़ी संख्या हमारी प्लस की है तो इसलिए दो भी का आएगा प्लस का। अब इसको संख्या रेखा पर किस प्रकार दर्शाएंगे देखिए यहाँ पर। तो ये बगल में बनानी है आपको, देखिए यहाँ पर। तो यहाँ पर आप बना के बता देते हैं आपको किस प्रकार से बनानी है। यहाँ प्रकार से इस प्रकार से लाइन खींच लेंगे एक, यहाँ पर लाइन खींचेंगे तो यहाँ पर जीरो से बनाएंगे जीरो, यहाँ पर इस साइड को जाएंगे माइनस में, जैसे माइनस वन माइनस टू और माइनस का थ्री, और इस साइड को आपकी जीरो के साइड जाएंगे प्लस का एक दो तीन, चार और पाँच। तो यहाँ पर इस साइड ज़्यादा बनाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इस साइड नहीं जाएगा, आंसर उसी साइड जाएगा, प्लस का दो है। तो इस साइड के लिए बनाएंगे, यहाँ से देखिए इतना ही बना देते हैं, यहीं पर झुका देते हैं। तो यहाँ पर जीरो से है एक, दो, तीन, चार और यहाँ पर ये पाँच। तो देखिए पहले हमारी जानी है लाइन प्लस में पाँच तक, तो यहाँ से जाएंगे यहाँ पाँच तक, इस प्रकार से जाएगा तो ये पाँच हो जाएगा। इसके बाद हमारे दो है माइनस का जाना है, यानी इस साइड को जाना है, तो दो का इस साइड से जाएगा, तो यहाँ से आपका दो इस साइड जाएंगे तो दो घट जाएंगे तो हमारे कहाँ पे आ जाएंगे, यहाँ पर तीन पे। ध्यान ध्यान रखिए यहाँ पर देखिए चित्र दिखा देते हैं, चित्र ये दिया है, देखिए यहाँ पर यहीं पर लाइन बना के बता देते हैं आपको, वहाँ पर थोड़े कन्फ्यूजन होंगे। तो यहाँ पर देखिए एक ये लाइन खींचनी है आपको, तो यहाँ पर लिख देंगे दशमलव लगा के यहाँ जीरो, एक, यहाँ दो, तीन, चार और यहाँ पाँच, तो ये आपकी लाइन बन जाएगी। और इसमें पहले लिखा है प्लस के पाँच, तो यहाँ से जाएंगे हम पाँच तक जाएंगे, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक अच्छे से लाइन जानी, पाँच से आगे नहीं जाना, तो ये यहाँ पर पाँच आ जाएगा। फिर इसके बाद क्या करना हमें, फिर यहाँ पर ये माइनस तीन जाना है, यानी उल्टा चलना है इसको, तो कहाँ पर आएंगे, यहाँ पर दो पर, तो यहाँ से चलेंगे अब बगल से, तो यहाँ से यहाँ तक आ जाएंगे। तो इस प्रकार से आपको चित्र बना लेना है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। आशा है कि आप अच्छे से बना लेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा दिया है पंद्रह, तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह ये दिया गया आपका। इसमें क्या लिखा है, दी गई आकृति का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, भुजाओं की माप सेंटीमीटर में दी गई है। तो देखिए यहाँ पर किस प्रकार से करेंगे। तो पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर ये आकृति लिखी, तो देखिए पहले इस प्रकार से आपको यहाँ पर देख सकते हैं एक चित्र बना हुआ है, तो ये आयत है और फिर ये कैसा खड़े में बना हुआ है आयत चित्र, तो ये भी एक आयत है। तो आयत का आपको क्षेत्रफल पता ही है, लंबाई गुणे चौड़ाई होती है। तो देखिए यहाँ पर कितना लिखा है, लंबाई कितनी है पाँच और चौड़ाई कितनी है आपकी एक। तो पहले वाले का गुणा कर देंगे तो पाँच यहाँ पर हो जाएगा, आकृति यहाँ पर देख सकते हैं, तो पाँच गुणित एक हो जाएगा, तो इसका आ जाएगा पाँच। इसके बाद अब ये वाली आकृति देख सकते हैं इस साइड से, तो इसकी लंबाई कितनी है ये देख लीजिए। तो यहाँ पर इसकी लंबाई है आपकी, यहाँ पर देखेंगे आकृति बी का क्षेत्रफल तो चार और यहाँ पर चौड़ाई कितनी है एक, तो चार गुणित एक कर देंगे तो कितना हो जाएगा चार। अब टोटल करेंगे तो टोटल जोड़ दीजिए, तो यहाँ पर कुल क्षेत्रफल करेंगे तो चार और पाँच कितने हो जाएंगे आपके नौ, और यहाँ पर हो जाएगा वर्ग सेंटीमीटर। तो आशा है कि आपने अच्छे से समझ लिया होगा इसको, ये वाला आपको समझ गया होगा। यदि नहीं समझे तो यहाँ पर एक बार वो देख लीजिए। तो यहाँ पर लंबाई कितनी है पाँच और चौड़ाई कितनी है इसकी ऊपर वाले की, यहाँ पर ये हेड है, तो यहाँ पर लंबाई है पाँच और चौड़ाई है एक, तो इसका क्षेत्रफल हो जाएगा लंबाई गुणा चौड़ाई, तो कितना आ जाएगा पाँच। अब इस वाले के लिए देखेंगे नीचे वाले के लिए, तो इसमें लंबाई कितनी है चार और चौड़ाई कितनी है आपकी एक, तो इसका गुणा करेंगे तो हो जाएगा चार। अब कुल क्षेत्रफल निकालना है तो इसको जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा ये नौ, तो नौ वर्ग सेंटीमीटर ये हमारा आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन लिखा है सोलह, तो ये दिया गया क्वेश्चन नंबर सोलह, तो इसको भी अच्छे से देख लीजिए। तो ये दिया गया हमारा क्वेश्चन नंबर सोलह, ये डायग्राम दिया है, दी गई आकृति में निम्न के नाम लिखना है, तो निम्न बिंदु के नाम लिखिए, क्या क्या लिखना देखिए यहाँ पर।
दो रेखाखंडों के नाम लिखने हैं। तो रेखाखंडों के नाम लिखना है तो देखिए एक तो हो जाएगा आपका रेखाखंड ओ एन, कौन सा हो जाएगा? ओ एन और ओ क्यू। तो देखिए यहाँ पर चित्र में दिखा देते हैं ओ एन और ओ क्यू कहाँ है। तो ये यहाँ पर हो जाएगा ओ एन और यहाँ पर ये हो जाएगा हमारा ओ क्यू। तो ये दो रेखाखंड हो जाएंगे आपके। इसके बाद अगला लिखना है दो रेखाओं के नाम लिखना है। तो रेखाएं देख लीजिए, रेखाएं जो आपकी पूरी हैं, एक तो ये रेखा है आपकी और ये रेखा है, ये वाली रेखा नहीं है। तो यहाँ पर दो रेखाओं के नाम लिखने हैं। तो देखिए रेखा कौन कौन सी हो जाएगी, एक तो हमारे पी और यहाँ पर आर और यहाँ पर एक है आपकी टी, यहाँ पर एस टी। तो ये दो आपकी रेखाएं हो जाएंगी। जिनको दोनों साइड एरो लगा होता है उन्हें रेखाएं कहते हैं। जैसे इस वाले में दोनों साइड देखिए एरो लगा है, इसमें दोनों साइड एरो लगा है, तो ये रेखाएं हो जाएंगी। इसके बाद दो बिंदु बताने हैं। तो बिंदु आप जानते हैं, वैसे ही कोई भी लिख दीजिए, इनमें से जितने भी नाम हैं सभी बिंदु होते हैं, तो आप कोई भी नाम लिख दीजिए। तो हमने केवल दो लिखे हैं, क्यू और आर. तो आप यहाँ पर कोई भी लिख सकते हैं, एम एन ओ जितने भी नाम दिए हैं सभी बिंदुओं की कैटेगरी में आते हैं। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर सोलह समाप्त होता है। इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर देखते हैं, छः सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड खींचकर उसका लंब समद्विभाजक खींचिए। तो ये वाला क्वेश्चन हम अगले वाले वीडियो में देखेंगे यहाँ पर। तो जितने हमारे क्वेश्चन बचे हुए हैं यहाँ पर, क्वेश्चन कितने बचे हुए हैं आप देख लीजिए। तो यहाँ पर अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस और बाईस आपके क्वेश्चन यहाँ पर बचे हुए हैं। तो हम यहाँ पर अठारहवां वो देख लेते हैं। तो अठारहवें के बाद यहाँ पर उन्नीस का यहाँ पर करेंगे। तो ये हमारा दिया है सत्रह का, देखिए यहाँ पर सत्रह का यहाँ पर बनाना है चित्र, आपको लंब समद्विभाजक बनाना है। तो यहाँ पर हम जो अगले वाले वीडियो में आपके यहाँ पर सत्रह से लेकर इक्कीस तक का पूरा हल लेकर आएंगे। तो यहाँ पर अच्छे से आपको यहाँ पर कंप्लीट कर लेना है इतना ही। और यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।